नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है Chartmojo के नई वीडियो में। और आज हमने एक inside bar बनते हुए देखा, यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं Nifty पे कैंडलस्टिक फॉर्मेशन, साथ ही साथ bank Nifty, mid cap Nifty पे भी बाइंग अच्छी खासी थी। लेवल की बात करते हैं Nifty के ऊपर, अगर हम अब ये जो प्रीवियस रेड कैंडल है 25,125 का लेवल, इसको राउंड ऑफ 25,150 कर देते हैं, तो 25,150 के ऊपर अगर हम निकलेंगे तो मेरे हिसाब से फिर एक वापस अपमूव बननी चाहिए। और ये अपमूव कहां तक देखने मिलेगी हमें, 25,450 तक एक बार हम मूव एक्सपेक्ट करेंगे। अब दोस्तों नीचे के साइड क्या लगेगा, अगर नीचे के साइड जाएगा तो ज्यादा से ज्यादा एक और inside bar कैंडल बना सकता है market, जहां पे कुछ ट्रायंगल टाइप शेप बन सकता है अगर market फिर से साइडवेज फंसता है तो। आज का लो इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों, यहाँ पे 24,750 इंपॉर्टेंट है। 24,750 के नीचे अगर market कल जाएगा तो फिर से डाउनफॉल बढ़ सकती है। अब दोस्तों यहाँ पे लेवल क्लियर है Nifty पे। बैंक Nifty की बात करूं तो यहाँ पे भी inside bar है और यहाँ पे एक हल्का सा ये जो ट्रेंड लाइन है ये एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकती है। तो मेरे हिसाब से 51,400 के ऊपर बैंक Nifty निकलेगा, फिर फर्दर एक नई मूव की शुरुआत हो जाएगी। नीचे के साइड फिलहाल अगर कुछ करना है तो मेरे हिसाब से Nifty पे अपॉर्चुनिटी बनेगी, खासकर अगर हम बात करें आ, कल के दिन पे रेट का भी अनाउंसमेंट है, हालांकि रेट जो एक्सपेक्टेशन रहेगी वो न्यूट्रली रेट एक्सपेक्ट करेंगे, जो है ऑलरेडी वो ही ज्यादातर रह सकते हैं। और डाउन साइड के लिए फिर भी थोड़ा सा अवॉइड करेंगे, अगर डाउन साइड बनाना है कुछ तो फिर Nifty पे अच्छा एक विकल्प होगा। यहाँ पे मिड कैप Nifty ने काफी अच्छा एक आज पुल बैक दिया है और यहाँ पे अगर हम चैनल पैटर्न का जो ब्रेकडाउन देख रहे थे उसका लेंथ कवर किया मिड कैप Nifty ने और उसके बाद काफी एग्रेसिव तरीके से आज वापस से बाइंग आ गई और लगभग कल के हाई तक पहुंचने की कोशिश की। अब दोस्तों कल का हाई जो है 58,850 तक है, तो 58,850 निकलने के बाद एक बार लॉन्ग बनना स्टार्ट होंगे। और एग्रेसिव लॉन्ग कब बनेंगे, जब हम जो उसके प्रीवियस डे के मतलब दो दिन पहले की जो हाई थी उसके ऊपर जाएंगे तो 59,400, 59,400 जैसे ही निकलेंगे मेरे हिसाब से फर्दर एक बड़ी अपमूव की शुरुआत हो जाएगी मिड कैप के अंदर। तो यहाँ पे लेवल काफी क्लियर है। बात करते हैं डाउ की। डाउ जो थोड़ा सा हमें वापस नीचे आता हुआ दिखाई दिया कल के सेशन में, लेकिन हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि डाउ एक बार 41,600 तक आ सकता है। तो 41,600 से 41,500 में डाउ रुकना चाहिए और 41,500 के नीचे की डाउ की क्लोजिंग हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे, लेकिन 41,500 के नीचे अगर डाउ क्लोज हो जाए तो थोड़ा हम अलर्ट हो जाएंगे। अब जो बायस है बन के आज का जो सेशन है उसको देख के फिर से न्यूट्रल टू माइनर पॉजिटिव बनेगा। Brent की अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो Brent आज आ, आ, काफी ज्यादा नीचे आ गया है और कल ऊपर गया था। कल जैसा हम आ, अगर हम एनालिसिस अगर आपने हमारा देखा होगा डेली एनालिसिस कल का, हम ये बात कर रहे थे कि डाउ जो नीचे आया था कल के दिन पे और क्रूड जो ऊपर जा रहा है तो ऐसा लग रहा है कि कुछ इवेंट हो सकता है ईरान इसराइल साइड, लेकिन वो नहीं हुआ फिलहाल, तो उसका असर अब क्रूड पे नेगेटिवली देखने को मिल रहा है, इसलिए क्रूड वन वे एक बार नीचे आ गया है यहाँ पे। अब दोस्तों वैसे मेरे को लग रहा है क्रूड कहाँ पे जाके रुकेगा आज के दिन। आज के दिन ये 76.5 से लेके 76 इस लेवल में रुक सकता है, उससे ज्यादा मैं आज के दिन एक्सपेक्ट नहीं करूंगा फिलहाल, क्योंकि अभी भी न्यूज फ्लो आएंगे। अब दोस्तों गोल्ड सिल्वर, गोल्ड एक पेनेंट पैटर्न में ही है, थोड़ा नीचे जाने की कोशिश कर रहा है और सिल्वर ने थोड़ा सा डाउन मूव स्टार्ट कर दी है। यहाँ पे एक एम लाइक स्ट्रक्चर बना हुआ है, बट यहाँ पे अगर डाउन मूव आएगी तो twenty nine, twenty nine seven और 29.5 के आसपास तक की एक्सपेक्टेशन रहेगी ज्यादा से ज्यादा। बॉन्ड यील्ड की अगर मैं बात करूं तो ये फिर से आज ऊपर गया है और डॉलर इंडेक्स की अगर हम बात करें तो ये भी होल्ड कर रहा है हायर लेवल पे, तो यहाँ पे स्कोप है ऊपर जाने का। इसका असर हमने आज मेटल पे भी देखा, बाय the way metal के अगर काउंटर देखेंगे तो थोड़े नेगेटिव थे। अब दोस्तों यहाँ पे बायस हमारा माइनर पॉजिटिव है। आज हम स्टॉक पे थोड़ा चार्ट स्टडी करके जाएंगे, क्योंकि अगर कल के दिन भी कंटिन्यू होता है आज की मूव तो उन स्टॉक्स जो मजबूत स्टॉक ऑलरेडी है उनके ऊपर फिर फोकस रहेगा। आज एक और चीज हुई इलेक्शन के अंदर, बीजेपी ने फिर जो हरियाणा में इलेक्शन हो रहे थे वहां पे जो एग्जिट पोल जीत नहीं बता रहा था, पर जो एक्चुअल रिजल्ट आए उसके अंदर क्लियर विन हमें दिखाई देती है। तो इस वजह से अगेन मार्केट का थोड़ा सेंटीमेंट सुधरा, क्योंकि करंट गवर्नमेंट जो सेंटर में है वही अगर स्टेट में आएगी तो उससे उम्मीद और बढ़ेगी कि आगे आने वाले इलेक्शन में भी सेम गवर्नमेंट फिर से आए। तो I think market ने उसको भी एक फैक्टर किया आज के दिन। हालांकि सब फैक्टर करके चल रहे थे कि जो इलेक्शन है वो दोनों स्टेट के अंदर उसमें हार जाएगी बीजेपी, लेकिन यहाँ पे जीतते हुए दिखाई दी। अब दोस्तों मार्केट के हिसाब से देखा जाए तो पीएसयू स्टॉक्स वैसे आज काफी अप थे, तो defence side PSU, power PSU ये सब थीम में आ सकते हैं। लेकिन पहले मेरे को जो इंटरेस्टिंग लग रहे हैं काउंटर वो है सबसे पहले एमएनएम। तो एमएनएम ने क्या किया, अपना जो प्रीवियस हाई था उसको ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट के बाद रिटेस्ट हुआ और आज के दिन पे एक ब्रेकआउट का अटेम्प्ट बना रहा है प्रीवियस स्विंग हाई का। तो अगर यहाँ पे देखें तो एक ब्रेकआउट रिटेस्ट सेटअप बन रहा है। इसमें ब्रेकआउट जो है हमें 3215 के आसपास आ जाएगा, 3221। बट मेरे हिसाब से अगर कल का दिन, मतलब आज अगर डाउ के अंदर कुछ ज्यादा मंदी नहीं होती, 31,500 होल्ड होता है, सॉरी not 31,500, 41,500 hold होता है, आ, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे भी ब्रेकआउट होना चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा अगर हम लोअर लेवल पकड़ते हैं 3185 का लेवल, मेरे हिसाब से 3185 निकलेगा तो एक बार ब्रेकआउट की उम्मीद यहाँ पे बनेगी। अब दोस्तों इसके अलावा जो काउंटर दिखाई देता है चार्ट पे वो है एमसीएक्स।
दोस्तों एमसीएक्स के अंदर असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है, काफी अच्छी मूव चल रही है। यहाँ पे एक ब्रॉडनिंग पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ हुआ है, तो ऑलरेडी एक पैटर्न का इसने ब्रेकआउट दिया है और ये पैटर्न का अगर हम ब्रेकआउट का डिस्टेंस देखें कितना ट्रैवल कर सकता है तो 7500 के आसपास तक आता है। लेकिन उससे पहले हमारी जो अभी मतलब ये तो काफी टाइम पहले ब्रेकआउट हो गया है, लेकिन यहाँ पे हमें एक असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न यहाँ पे दिखाई देता है। काफी text book like ascending triangle pattern यहाँ पे बन रहा है। तो मेरे हिसाब से कल के दिन इसके ऊपर ब्रेकआउट आना चाहिए और कल के दिन अगर ब्रेकआउट आएगा तो 6050, 6050, 6050 के लेवल का आई थिंक वेट करना चाहिए, उसके बाद इसके अंदर एक ब्रेकआउट मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पे दो काउंटर है, निकाले हैं जिसके अंदर एमएनएम और एमसीएक्स, ये दोनों एक लग रहे हैं कि काफी स्ट्रांग है, करेक्शन के अंदर भी कम करेक्ट हुए, अपने हायर लेवल को होल्ड कर रहे हैं। इसी तरीके से एक फार्मा काउंटर भी है डिवीज लैब, इसके ऊपर भी हम फोकस कर सकते हैं, लेकिन इसके अंदर थोड़ी वॉलेटिलिटी बढ़ते हुए दिखाई दी है। जैसे कि यहाँ पे अगर हम देखें तो इसमें हम बोलते हैं right angle descending broadening wedge pattern, तो ये कैसा ब्रॉड हो रहा है यहाँ पे, इसमें भी लेकिन रुझान अच्छा लग रहा है। लेकिन फिलहाल मैंने एमएनएम रखा है as a breakout retest stock और second MCX as a breakout soon stock, क्योंकि यहाँ पे असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है। तो ये दो स्टॉक पे मैं फोकस करूंगा। लेकिन एक चीज है कि हमें जो ध्यान देना होगा वो है न्यूज कुछ अगर आ जाए, ईरान इसराइल साइड से कुछ आ, कुछ नया डेवलपमेंट आ जाए तो फिर थोड़ा कॉशन रखना होगा, क्योंकि फिलहाल अगर मैं ब्रेंट को देखूं तो ब्रेंट तो नीचे आ गया है 76.5, 76 के आसपास तक मैक्सिमम आज उम्मीद लग रही है इसकी जाने की। लेकिन ये डोजी बन के भी बंद, डोजी नहीं लेकिन एक मिड पॉइंट पे भी बंद हो जाए तो भी बोल नहीं सकते, क्योंकि अभी भी न्यूज फ्लो आ रहे हैं। तो उस चीज को हमें आ, एक बार सोच के चलना होगा। और कल के सेशन में मॉर्निंग में डाउ फ्यूचर अगर पॉजिटिव दिखे या फिर 41,500 के ऊपर भी दिखे तो फिर ये हम प्ले कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, नए हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब करना ना भूले। टिल then take care, मैं मिलूंगा हमारे अगले वीडियो में।